गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज।
जय
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति हमें सिखाती है कि हमें अपना नज़रिया सुधारना चाहिए, हमें अपना दृष्टिकोण सुधारना चाहिए और जो चीज़ जैसी है उसे वैसा देखना चाहिए। लोग कहते हैं कि अच्छी चीज़ों में अच्छाइयाँ देखें और बुरी चीज़ों में बुराइयाँ, लेकिन नीतिकार कहते हैं कि बुराइयों में भी अच्छाइयाँ खोजें। अगर व्यक्ति से कोई गलती होती है तो उसकी गलतियों को नज़रअंदाज करके उसमें गुणों को देखें, तब आप एक पॉजिटिव एटीट्यूड को प्राप्त हो पाएँगे। होता यह है कि हर मनुष्य की एक टेंडेंसी होती है, कितना ही अच्छा आप करो उसको कमियाँ ही दिखती हैं, गलतियाँ ही दिखती हैं। तो ये मानव का एक प्राकृतिक रूप है। लेकिन मानव से मानवता की ओर जाना है तो आपको गलतियों को नज़रअंदाज करना पड़ेगा, खास करके उनकी गलतियों को जिनके साथ आप ज़िंदगी बिता रहे हो। मैं बहुत बड़ी बात कहता हूँ आज आपसे कि जिनके साथ ज़िंदगी बिताना है ना, जिनके साथ ज़िंदगी बिताना है, कम से कम उन लोगों की तो गलतियाँ ना देखें। होता यह है कि अपन अपनों की गलतियाँ देखने लगते हैं, फिर अपने ही अपन से पराये हो जाते हैं। पराये तो आपके हैं ही नहीं, पड़ोसी आपका नहीं है, मित्र आपके नहीं है, जो परिवार के लोग हैं आपके, उनकी आप गलतियाँ देखना प्रारंभ कर देते हैं और फिर वही आपसे दूर हो जाते हैं। इस बात को समझें, आपस में मिलजुल करके रहना हो, सौहार्द उत्पन्न करना और एक प्रीति का व्यवहार बनाना हो, एनवायरनमेंट बनाना हो, तो आपको एक दूसरे की गलती नहीं देखना चाहिए। क्योंकि ऐसा दुनिया में कोई भी व्यक्ति नहीं है, कोई भी वस्तु नहीं है, कोई भी चीज़ नहीं है जिसमें कमियां ना हो। अब अच्छाई देख लें तो भी काम चल सकता है। ये दीवार है, माना कि इस दीवार से पेंट गिर रहा हो, माना कि इस दीवार में पेंट ना हो, कोई बात नहीं, कम से कम ये दीवार आपकी हवा पानी से रक्षा तो करी है। पेंट नहीं है तो क्या हुआ, रक्षा तो कर रही है। तो अपन गुण देखा देखें, गलतियां ना देखें। अक्सर वो रिश्ते कांच की बोतल की तरह टूट जाते हैं जिनमें लोग एक दूसरे की गलतियां देखते हैं। चेंज योर एटीट्यूड, अपने नज़रिए को बदलें, एक दूसरे की गलती ना देखें, एक दूसरे के गुण देखें। आज की नीति कह रही है कि अपने साथ वालों की गलतियां देखने की अपेक्षा उनकी गलतियों से सीख लें।
जो आपके साथ के लोग हैं, मित्रगण हैं, उठने बैठने वाले हैं, उनकी गलतियाँ ना देखें। उनकी गलतियाँ देखेंगे तो कभी आप उनको एक्सेप्ट नहीं कर पाएँगे। उनकी गलतियाँ देखने की अपेक्षा उनकी गलतियों से सीख ले लें कि देखो इसने ये गलती कर ली और इसने ये गलती करके गलती से उसके लॉस हो गया। तो अपन बुद्धि से काम करें, गलतियाँ ना देखें। दुनिया में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो गलती ना करता हो। राम ने भी गलती करी, सीता को वनवास देकर। नहीं करी गलती क्या? राम ने भी गलती करी है। अगर आप सामान्य मनुष्यों की बात करो तो व्यक्ति क्या होता है कि हर समय पॉजिटिव ओरा में नहीं रहता तो कई बार वो गलत निर्णय भी ले लेता है। तो ले लिया तो ले लिया, उसे सीख ले लें, उससे आप कभी ये कुछ ना कहें कि तुमने गलत निर्णय लिया है, या उसकी गलतियाँ बार बार ना गिनाएँ। एक बात ध्यान रखना, आप अगर किसी की गलतियाँ बार बार गिनाते हो तो तलवार चुभाने से ज़्यादा दुख उसको, दर्द उसको होता है। कभी गलतियाँ ना गिनाए किसी की। हाँ, उनकी गलतियों से सीख ले। देखो, एक राजा के राज में बहुत बड़ा मंत्री था और वो जो मंत्री था वो प्रतिबुद्धि भी था और विश्व प्रसिद्ध था। राजा उससे कई बार बहुत बहुत प्रभावित हुआ। एक दिन राजा ने उससे पूछा कि तुमने किस गुरुकुल से पढ़ाई करी है? उसने नाम नहीं बताया। फिर धीरे से मंत्री ने उससे पूछा, फिर राजा ने कि अच्छा तुम्हारे गुरु का नाम क्या है? वो मंत्री क्या बोलता, गुरु होते तो वो बताता ना। वो धीरे से कहता है, राजन मैं झूठ तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन इस दुनिया के जितने मूर्ख हैं सब मेरे गुरु हैं, क्योंकि वो गलतियाँ करते हैं, उनकी गलतियाँ देख करके सीखता हूँ मैं और मैं अपने आप को बिल्डअप करता हूँ। आपको भी यही करना है। आप देखो कि बहुत सारे ऐसे एनवायरनमेंट या परिस्थितियाँ आप लोगों के साथ आ जाती है जब आपको कोई रास्ता नहीं मिलता। आप गुरु को याद करते हो, प्रभु को याद करते हो, लेकिन काम आप ही करते हो। वो काम आप कैसे करते हो? उन परिस्थितियों से आप लड़ करके, उन परिस्थितियों से सीख करके आप काम करते हो। तो जब भी कोई आपके मन के, आपके नेचर के विपरीत कोई एनवायरनमेंट आपको मिलता है, कोई व्यक्ति मिलता है, उससे सीखें कि ये किस नेचर का आदमी है और हमको इसमें से क्या-क्या नहीं चाहिए। जो उसकी गलतियां हों उसे सीख लें। अच्छा स्टूडेंट वो होता है जो ये नहीं देखता कि तीन नंबर कम आए हैं, वो ये देखता है कि तीन नंबर कम क्यों आए हैं। अगर 97 मार्क्स आए हैं तो रोने की जगह वो ये देखे कि मैंने गलती कहाँ करी, अगली बार वो गलती मुझसे ना हो, तब आप मानव होकर के मानव रह पाएंगे। यद्यपि गलतियां तो सबसे होती हैं, मैं कहता हूँ कि गलतियों से जुदा तू भी नहीं वो भी नहीं, दोनों ही इंसान हैं, भगवान दोनों ही नहीं।
भगवान तो तू भी नहीं और वो भी नहीं ना। जब दोनों ही भगवान नहीं है तो जब गलतियाँ किससे हो रही तो उसको अपन को ब्लेम करने की जगह अपन को उससे सीख लेना चाहिए। और एक बात विशेष, एक और ह्यूमन टेंडेंसी है कि वो जो होता है अपने से छोटे वाले को दबाता है, बड़े को नहीं दबाता। जो उससे छोटा होता है ना, हमेशा उसको दबाता है। और गुस्सा एक वो गुस्सा एक बहुत समझदार चीज़ है, वो छोटे के ऊपर आती है, बड़े के सामने नहीं आता, छोटे के सामने आता है। तो आप देखो जब किसी कोई गलती दिखती है ना, तो व्यक्ति वेट एंड वॉच करता है कि फ्रस्ट्रेट रहता है, बोलता नहीं है। बोलता कब है वो? जब कोई छोटा है उससे हल्का मिल जाए। आप दुकान में थे, दुकान में बिजनेस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो गई, आप घर आए, आपने पूरी गुस्सा पत्नी पर उतार दी, पत्नी ने बच्चे पर उतार दी, आपके बच्चे ने छोटे भाई पर उतार दी, छोटा भाई के उसने खिलौना तोड़ दिया। वो कहाँ तक जाएगा? जिसकी उसकी रेंज वहीं तक जाएगा ना। जो लोग कमज़ोर लोग होते हैं ना, वो फ्रस्ट्रेट होने पर अब वो खिलौना नहीं तो क्या करेगा, वो दीवार में सिर मारेगा, वो गुस्सा अपना ही अपने ऊपर निकालेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई और कोई साधन नहीं मिल रहा। इस बात को समझे। गलतियां हो जाना ये मनुष्य की प्रवृत्ति है, लेकिन किसी गलतियां गिनाना ये मानवता नहीं, दानवता है। और एक बात, अगर उसकी गलती हो तो वो सुन भी ले, उसकी ना हो तो उसको क्यों सुनाई जाए। जो है सो है, इसको एक्सेप्ट किया जाए। जो चीज़ आपको जैसी मिल रही है उसका वैसा आनंद लूटिए। एक व्यक्ति खोज करने निकला ऐसे व्यक्ति की जिसके जीवन में कोई गलती ना हो, जो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हो। कहते सभी हैं I am perfect, I am perfect, nobody is perfect. तो ढूंढने निकला कि मैं उसी के साथ रहूंगा जो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट होगा। कोई नहीं मिला। अब उसको ये लगा कि मैं ही परफेक्ट हूं, तो जो मेरे जैसा होगा मैं उसके साथ रहूंगा। बहुत दिन हो गए कोई नहीं मिला। फिर एक नीतिकार ने कहा, अगर तुमने गलतियों के साथ व्यक्ति को नहीं स्वीकारा तो तुम कभी किसी के साथ नहीं रह पाओगे, चौराहे पर अकेले मिलोगे। आप लोग कपड़े खरीदते हो, कपड़े खरीदते ना आप लोग, फिर उसको फिनिशिंग कराते हो। अगर आप रेडीमेड भी लेते हो तो फिटिंग कराते हो, थान से कटा के लेते हो तो फिटिंग कराते हो। मतलब कपड़े को भी आप सेट करके रखते हो अपने पास। खाना खाते हो, सब्जी खाते हो, दाल रोटी सब्जी खाते हो, सीधा कोई नहीं खाता, पहले उसको पकाते हैं फिर खाते हैं। ककड़ी भी खाते तो जहर निकाले खाते हैं, फल भी खाते हो तो बीज निकाल के खाते हो। तो मतलब पेट भी भरना है तो कहीं ना कहीं आप एडजस्टमेंट तो करते हो। तो जब एडजस्टमेंट वहाँ भी करते हो तो लाइफ में भी करना चाहिए।
हम और भी साधुओं के साथ यहाँ पर रहते हैं तो हम भी एडजस्टमेंट करके रहते हैं, वो भी हमारे साथ रहते हैं, एडजस्टमेंट करके रहते हैं, एक दूसरे की गलतियाँ देख के नहीं रहते। ध्यान रखना, आप गलतियाँ देखेंगे तो गलतियाँ बढ़ेंगी, आप गुण देखेंगे तो गुण बढ़ेंगे आपके अंदर। अगर आप दूसरों की गलतियाँ देखते हो तो आपकी गलतियाँ बढ़ेंगी अंदर में। अच्छा, आप एक चीज़ देखो कि आपने आँख खोल करके देखा, सामने बहुत सुंदर महल था, आपके दिमाग में क्या चित्र आया? महल का। वहीं बाजू में एक सोने का पहाड़, उस पहाड़ को देखा तो आपको क्या लगा? आपके दिमाग में सोने का पहाड़ है। उसी के बाजू में एक सुंदर सा वृक्ष था आम का, आपने उसको देखा तो आपके यहाँ पर एक डिजाइन बनी, वो कौन सी बनी? आम के वृक्ष की। उसी के बाजू में बबूल के वृक्ष को देखा तो आपके अंदर एक चित्र बना कांटे का। उसी के बाजू में मल पड़ा हुआ था, आपने उसको देखा तो आपके अंदर क्या चित्र बना? मल का। आप जैसा देखोगे वैसा आपके अंदर आएगा। अगर आप गलतियाँ देखोगे तो गलतियाँ आपको अंदर आ जाएँगी, आप गलतियों के सरताज बन जाओगे। अगर आप किसी गुण देखोगे तो आपके अंदर गुण आएँगे, आप गुणों के सरताज बन जाओ। भगवान बनने के लिए केवल इतना ही करना है। अगर पत्थर के भगवान बनना है तो गलत पत्थर को हटा दो, भगवान की प्रतिमा बनी बनाई है। अगर आपको अच्छा इंसान बनना है तो खुद की गलतियाँ हटा दो, आप अच्छे इंसान हो ही, बनाना थोड़ा ना पड़ेगा। ये बात समझें, गलतियाँ देखेंगे तो अवगुण बढ़ेंगे और सीख लेंगे तो गुण बढ़ेंगे। एक रास्ते में पत्थर पड़ा था, एक बाबा जी वहीं बैठे थे और देख रहे थे। हर जो भी जो भी व्यक्ति निकलता उसे ठोकर खा के निकलता। एक बार, दो बार, पांच बार, दस बार, पच्चीस बार उन्होंने देख लिया। तो उन्होंने देखा कि पत्थर से ठोकर लग रही है। अगर वो ये सोचते कि सब लोग जो हैं वो देख के नहीं चल रहे, तो यही सोचते कि इंसान देख के नहीं चलता, उनके माइंड में सेट हो जाता कि इंसान देख के नहीं चलता, अरे उनसे भी गलती हुई अपन से भी होगी। अगर वो पत्थर को उठा के अलग कर देते तो बहुत अच्छा होता। दूसरों की गलतियों से सीख लें। लोग हमसे पूछते हैं कि आप इतना पढ़े लिखे कैसे हो गए? मैं बोलता हूँ कि भाई किताबें पढ़ने से आप किताबी ज्ञानी बनोगे, व्यक्ति को पढ़ने से आप वास्तविक ज्ञानी बनोगे। व्यक्तियों को पढ़ना सीखें। बुंदेलखंड में कहते हैं कि पढ़ा लिखा ना हो चलेगा, कड़ा लिखा होना चाहिए, एक्सपीरियंस्ड होना चाहिए। और वो जो एक्सपीरियंस है, वो सीख है, वो लेसन्स हैं, वो आपको दूसरों से मिलेंगे। एक व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया, उसे पूछा कैसे हो गया? बोले गाड़ी की स्पीड तेज थी, गड्ढा आया, बैलेंस बिगड़ गया। ठीक, आपको उससे सीख लेना चाहिए। अगर आपके पास कंट्रोल हो तो स्पीड बढ़ाना चाहिए, कंट्रोल ना हो स्पीड ना बढ़ाए।
कंट्रोल ना हो तो स्पीड ना बढ़ाएँ। बहुत सारी चीज़ें आपको प्रतिदिन सिखाती हैं, लेकिन आप सीखना चाहो तो वही तो बात है। चंद्रमा से सीख लो। लोग कहते क्या पूनम का चाँद है, कितना सुंदर है। मैं नहीं मानता, मैं दूज के चाँद को अच्छा मानता हूँ, पूनम के चाँद को नहीं मानता, क्योंकि पूनम के चाँद ढलती ओर जाता है और दूज का चाँद बढ़ते हुए जाता है, छोटे से बड़े की ओर जाता है, आपको बड़े से छोटे की ओर नहीं ले जाता। आप हर चीज़ से शिक्षा ले सकते हैं। आपको लगता है कि सूर्य आपको तपाता है, सूर्य तपाता है नहीं, आपको तैयार करता है। अगर सूर्य की तपन ना हो दुनिया खत्म हो जाएगी। अरे सूरज तो बहुत गर्म है, अब तो अप्रैल मार्च में तो बहुत गर्म होने वाला है। आप ऐसा सोचते रहेंगे ना तो आपको सूरज से घृणा हो जाएगी। बहुत तेज ठंड है, अगर आप ये सोचते रहेंगे ना आपको ठंड से घृणा हो जाएगी, फिर आप जी नहीं पाएँगे। उसको एक्सेप्ट करें। अगर कोई आपके साथ वाला गलतियाँ भी कर रहा हो छोटी मोटी, तो उसको एक्सेप्ट करें, लाइफ में एक्सेप्टेंस भी लाएँ, लेकिन इसके लिए पेशेंस चाहिए। अच्छा, आप देखो कि बहुत सारे लोगों ने गुलाब का पेड़ तो देखा ही होगा, तो गुलाब के पेड़ में आप क्या देखते हो? उसका कांटा, उसकी स्टेम, उसकी जड़, उसकी सुगंध, उसकी सॉफ्टनेस, क्या देखते हो? गुलाब के वृक्ष ने जमीन से सॉफ्टनेस और सुगंध ही ली है। और बबूल के पेड़ ने कांटा यही लिया है, सॉफ्टनेस कहाँ ले पाया? क्योंकि बबूल के पेड़ की आदत थी बीज की, उसको वही चाहिए था। आप क्या हैं, बबूल के पेड़ या गुलाब के? या आप गुलाब का पेड़ देखना पसंद करते हैं गुलाब की बबूल का? मेरा तो ये मानना है कि गुलाब के पौधे में जाओ, गुलाब के पौधे के पास जाओ तो उसके कांटे मत देखना, आपको देखना हो, सूंघना हो, उसकी सुगंधी लेना, उसकी सॉफ्टनेस लेना, तो एक गुणग्राहिता होगी। ज़्यादातर इंसान खुद की तरक्की में बाधक हैं, ये बात फिर से कहता हूँ मैं। ज़्यादातर इंसान खुद की तरक्की में बाधक हैं। क्यों बाधक हैं? Just because of their attitude. वो अपने नज़रिए को नहीं सुधार पाते, वो अपने नज़रिए को नहीं सुधार पाते तो क्या करेंगे? और जो व्यक्ति नज़रिया नहीं सुधार पाया, वो कहीं किसी भी नज़ारे में रहे, वो दुखी रहता है। अगर किसी के सिर पे बाल नहीं है तो ये सोचना चाहिए कि चलो उसका पानी बचता है, तेल बचता है। अगर किसी के सर पे बाल हैं तो समझ लेना चाहिए कि उसने कुछ अच्छा किया था तो उसके अभी तक काले और पूरे बाल हैं। इसमें क्या है? जिसमें जो चीज़ वो ग्रहण करना चाहिए। इंसान क्या जानवर के अंदर भी गुण होते हैं, आप ग्रहण करना तो सीखो। नारियल से सीख सकते हो, नारियल कहता है कि बाहर से कठोर हूँ लेकिन अंदर से मैं नरम हूँ।
सीधे बने, लेकिन कोई सीधेपन का फ़ायदा ना उठाए। मेरा तो ये मानना है कि गलतियों से सीख लेते लेते आप एक दिन इतने परफेक्ट हो जाएँगे, इतने परफेक्ट हो जाएँगे कि आपकी ज़िंदगी में गलतियाँ, मिस्टेक, ये ये शब्द आपकी डिक्शनरी से ज़िंदगी के निकल जाएँगे। सीखो, हर चीज़ में गुण सीखो। आप तो जानवरों से सीख लो। पिछले दिन मैंने एक बात कही थी कि कौए से सीख लो, उसकी आँख का एक ही गोला होता है, लेकिन वो सब सब और नज़र रखता है, अकेले नहीं खाता, बुला के खाता है। कुछ समस्या आ जाए ना तो सबको इकट्ठा कर लेता है। <clears throat> कौन? <coughs> कौआ। और आगे चलते हैं, शेर से सीखो, डेडिकेशन, छोटा सा काम हो या बड़ा सा, वो पूरी ताकत से काम करता है। हाथी से सीखो, इतना बड़ा शरीर फिर भी वो स्फूर्ति रखता है। लोमड़ी से सीखो, अपनी रक्षा पूर्वक काम करना लोमड़ी से सीखो। ऐसे प्रत्येक जानवर सीखो, आप चील से सीखो, कितनी कहीं भी रहे वो, उसकी दृष्टि अपने लक्ष्य पर ही रहती है। गुण देखोगे तो गुण मिलेंगे, अवगुण देखोगे तो अवगुण मिलेंगे। एकाग्रता सीखना हो तो बगुले से सीखो, मातृ प्रेम सीखना हो तो हिरण से सीखो, गाय से सीखो, अपने बछड़े के प्रति प्रेम तो आप इस प्रकार से सीख सकते हैं। लेकिन चाहें तो आज से दिन में दस मिनट दूसरों की गलतियां ना देख करके उनके गुण देखें अथवा गलती देखें तो उनसे सीख लें कि ये इसीलिए हारा, ये इसीलिए जीता। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो एक दिन एक दिन आप भी असफल लोगों की श्रेणी में, दुखी लोगों की श्रेणी में मिलेंगे। मुझे नहीं लगता कि कोई बैठा यहाँ व्यक्ति दुखी रहना चाहता है। अपनी गलतियों से भी सीख लें, जो गलतियां आप कर चुके हैं उनसे सीख लें। अगर कोई गलत व्यक्ति आपने ज़िंदगी में जोड़ लिया है तो उससे भी शिक्षा लें कि आगे किसी को नहीं जोड़ना, लेकिन उसको अलग करने के पहले भी दिमाग लगाएं। जैसे आपने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और उसमें एकदम से चालीस पचास को लोगों को ऐड कर लिया, तीन लोगों को हटाना है, तीन को हटाओगे वो दुश्मन बन जाएंगे। आप एक नया ग्रुप बनाओ और उस ग्रुप को ऐड कर दो, तो आपकी दुश्मनी नहीं होगी उससे। अपनी भी गलतियों से सीख लें, दूसरों की गलतियों से भी सीख लें। जो गलतियों से सीखता है वही इंसान एक दिन भगवान बनता है, वही मानव से मानवता की ओर आता है। आप सभी अपनी गलतियों से सीख लें, ऐसे में अपने व्यक्तित्व का निर्माण होगा। शेष आगे देखेंगे भगवान महावीर स्वामी की।